हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप सभी के? मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी की तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं कि बचा हुआ जो भी आपके पास टाइम है, चाहे वो SSC CGL का एग्जाम है आपका, चाहे CHSL का एग्जाम है, उसमें maths को किस तरीके क्रैक करना है, क्या ऐसी strategy होनी चाहिए कि जो बचा हुआ टाइम है इसमें maths में अपना score मैक्सिमाइज कर सको। क्योंकि लेट्स बी वेरी प्रैक्टिकल, अब इतना टाइम नहीं है कि सिर्फ आप maths को ही सारा सारा दिन देते रहो, क्योंकि बाकी सेक्शंस को भी साथ लेके चलना है। Maths भी 50 मार्क्स की है, इंग्लिश भी 50 मार्क्स की है, रीजनिंग भी 50 की है एंड आपकी जनरल अवेयरनेस भी 50 की है। तो थोड़ा सा स्मार्ट हमें प्ले करना होगा। सारा दिन भी अगर maths को करेंगे तो भी काम नहीं बनेगा और maths को छोड़कर भी नहीं जा सकते। तो सबसे पहला मेरा जो आपसे सवाल होगा, इस सवाल का आपको एक्चुअल में आंसर पता होना चाहिए कि फ़िलहाल आपकी preparation का क्या लेवल है। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है क्योंकि यहाँ पर ये सवाल बहुत मैटर करता है। अगर आप पहली बार एग्जाम दे रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए, कोई सा भी प्रीवियस ईयर पेपर उठाना चाहिए, चाहे प्री का चाहे मेंस का, उसे लगाना चाहिए। पार्टिकुलरली अगर मैं maths के सेक्शन की बात करता हूँ, अगर लगाते हैं आप, आपको 50% से ऊपर score आता है। दैट इज, मान लीजिए आपने प्री दिया है और प्री में आपका 50 में से 25 प्लस score है, तो वो एक कैटेगरी हो गई। और अगर आपका 25 से नीचे score आ रहा है तो वो दूसरी कैटेगरी हो गई। दोनों ही केसेस में आपसे बात करूंगा। अगर आप पहले एग्जाम दे चुके हैं तो जो पिछले साल आपका score था आप उससे ईजिली जज कर पाएंगे इस समय आप कौन सी कैटेगरी में लायक करते हैं। सबसे पहले मैं उनकी बात करता हूं जिनका 25 से कम है score. सबसे पहले आपको एक बात समझनी होगी कि सिर्फ प्रैक्टिस से काम नहीं बनेगा, सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट्स पर फोकस करना ही पड़ेगा। कॉन्सेप्ट्स के बिना, किसी राइट एजुकेटर की strategy के बिना, गाइडेंस के बिना इस समय प्रॉब्लम वाली सिचुएशन में है आप। आपको सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट्स है चैप्टर वाइज पढ़ने हैं और उन, उन्हें टॉपिक वाइज फॉलो करना। The key word is topic wise and type wise. इस पे आपको बहुत ज़्यादा फोकस करना है। अब वो टाइम नहीं है कि आप परसेंटेज लेके बैठ गए हैं और तीन तीन सौ सवाल प्रीवियस ईयर लगा रहे हैं, पूरी पूरी किताब कर रहे हैं। That is practically not possible. इस तरीके मुश्किल से आधा ही आपका सिलेबस हो पाएगा और एग्जाम आपके सिर पे होगा। और इस बात को मत भूलना कि आपका जनरल अवेयरनेस भी आपके पास अभी है, इंग्लिश भी है, रीजनिंग भी है। टाइप वाइज फोकस करना है आपको। अगर मैं आपसे बात करता हूँ फॉर एग्जांपल मेंसुरेशन की, तो मेंसुरेशन में आपको पता है कि कौन है, कौन से सो एंड सो टाइप के सवाल आते हैं, वॉल्यूम का आता है, टोटल सरफेस आता है, कर्व सरफेस आता है। जो जो सवाल आपके पैटर्न आपने बना लिए, दो दो चार चार पाँच पाँच सवाल लगाओ, आगे बढ़ो। इसी टाइप से बाद में आप सिलेंडर करो, पिरामिड करो, प्रिज्म करो, ये फटाफट से अपना निपटाओ और मेंसुरेशन को बैक करके रख दो। ये strategy होनी चाहिए। इसके बाद प्रैक्टिस आपको कहाँ से करनी है वो भी मैं आपको बताता हूँ। अगर आपका score ऑलरेडी 25 प्लस है तो आप ये काम ऑलरेडी कर चुके हैं और इसका मतलब ये है कि जो कॉन्सेप्चुअल वे है वहाँ तक आप पहुँच चुके हैं एंड बस आपको इस समय प्रैक्टिस की स्पीड इंप्रूव करने की नीड है। स्पीड का मैं पार्टिकुलरली क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि maths जो इस बार पूछी गई है पूरे ही साल में जितने भी एग्जाम्स कराए हैं 2019 में tcs ने, सब में एक ही कीवर्ड था, कैलकुलेटिव।
बहुत मुश्किल नहीं था सब कुछ, लेकिन कैलकुलेटिव सब कुछ था। कैलकुलेशन की स्पीड बढ़ाने के लिए आपको कुछ बेसिक काम करने हैं, आपको कुछ स्क्वायर्स याद करने हैं, फिर प्रेफरेबली आपको 40 तक के स्क्वायर्स याद करने हैं, लेकिन अगर आपने 30 तक के भी कर रखे हैं तो भी उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपको क्यूब्स याद करने हैं, क्यूब्स प्रेफरेबली 30 तक के, लेकिन अगर आपने 15 या 20 तक के भी कर रखे हैं तो उससे ये है कि काफ़ी हद तक आपका काम बन जाना चाहिए। इसके अलावा जो आपको प्रैक्टिस करनी है, जैसे मैंने आपको बताया टाइप वाइज आपको प्रैक्टिस करनी है, सिलेबस को दो हिस्सों में आप तोड़ते हैं, अरिथमेटिक और एडवांस में। अब इसमें से कौन सा पोर्शन आपका वीक है उसे आपने ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। दिन के अपने तीन घंटे बांध लो, चाहे वो डेढ़ डेढ़ के दो दो साइड बांध लो, चाहे तीन का एक साइड बांध लो, सुबह शाम या फिर सुबह या फिर शाम, डिपेंड्स अपॉन यू कि बाकी सब सब्जेक्ट कैसे चल रहे हैं। अगर आपकी एडवांस वीक है, फोर डेज आप दो एडवांस को, अब वो टाइम नहीं है कि हम संडे को भी काउंट करें, संडे को ब्रेक लें, बिल्कुल भी नहीं। और थ्री डेज दो आप अरिथमेटिक को। अगर आपकी अरिथमेटिक वीक है तो आप इसे रिवर्स करके फोर डेज यहाँ दे सकते हो, थ्री डेज यहाँ दे सकते हो, बट मेक श्योर जो भी आप टॉपिक पढ़ो, जैसा भी आप करो, make it in a very planned way, अपना सब चीज़ें प्लान से करो, टाइप वाइज ही करना, बहुत ज़्यादा डेप्थ में बिल्कुल भी नहीं जाना। अब जो की बात मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ वो ये है कि आपको जो प्रैक्टिस करनी है उसके लिए आप चाहो तो बुक से प्रैक्टिस कर सकते हो। तीन बुक्स इस समय आपको सामने दिख रही है। अगर अब मैं बात करता हूँ राकेश यादव सर की किताब, बहुत बढ़िया किताब है, आप इससे भी कर सकते हो। अगर आपके पास आर एस अग्रवाल है, आप यहाँ से भी कर सकते हो। इस समय नई बुक लेने की बिल्कुल भी नीड नहीं है। अगर आपके पास इनमें से कोई भी किताब है, गो फॉर दैट बुक, उसमें से टाइप वाइज क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो और फटाफट मूव ऑन करो। अब बात करते हैं कि प्रैक्टिस इससे ज़्यादा कहाँ से करी जाएगी, एग्जाम ओरिएंटेड वे में किस तरीके चीज़ों को संभाला जाए। जो आपको प्रैक्टिस करनी है वो करंट ईयर क्वेश्चन से करनी है। जो भी 2019 में जितने भी ssc ने आपके एग्जाम्स कराए हैं, चाहे वो cgl है, सीपीओ है, कोई सा भी एग्जाम है, उन सब के पेपर्स आपको ऑनलाइन इजीली मिल जाएंगे। आपको सेट वाइज उन्हें लगाना है। जब आप सेट्स लगाएंगे आपको दो चार पाँच सेट के बाद ही समझ आ जाएगा कौन सा ऐसा टॉपिक है जिसके सवाल आपके अधिकतर गलत हो रहे हैं। मान लेता हूँ मैं आपके अलजेब्रा के सवाल हैं जो कि अधिकतर आपको स्किप करने पड़ रहे हैं, या फिर या फिर आपकी उसमें निगेटिव मार्किंग हो रही है। वहीं पर रुक के अपना जो तीन घंटे थे, तीन में से दो घंटे तो इसी टाइप से प्रैक्टिस करते रहो, जो एक घंटा बचा हुआ है उससे अपनी अलजेब्रा की प्रैक्टिस स्टार्ट कर दो। इससे क्या होगा कि आपका सिलेबस भी साथ साथ चलता रहेगा, कॉन्फिडेंस भी आता जाएगा कि जो भी आपने अब तक करा है वो एग्जाम ओरिएंटेड वे में एग्जाम के ही आप क्वेश्चन लगा रहे हो। मुझे उम्मीद है यहाँ तक आप सारी बात समझ गए होंगे। अब इससे भी की पॉइंट ये आता है कि अगर आपकी preparation में अभी आपको डर लग रहा है कि आपके ऐसे मल्टीपल टॉपिक्स हैं जो बचे हुए हैं, तो मेरा सीरियस सजेशन आपके लिए यही होगा कि आप किसी की गाइडेंस में तैयारी करो, क्योंकि इस समय आप रैंडम कुछ भी कहीं से भी सर्च करके पढ़ने का बिल्कुल भी टाइम नहीं है, लिमिटेड टाइम है, चार सब्जेक्ट आपको अलग अलग फॉलो करने हैं, तो स्मार्ट वर्क होना चाहिए। उनकी गाइडेंस में आप पढ़ो जो एक्चुअली एग्जाम क्रैक कर चुके हैं मल्टीपल टाइम्स और हज़ारों बच्चों को जो पढ़ा रहे हैं।
कीप दिस इन माइंड, आप unacademy प्लस पे तैयारी कर सकते हो, जिसके अंदर सभी एजुकेटर्स के सारे कोर्सेज इंक्लूडेड होते हैं एक सिंगल प्लान में। प्री मेंस और डिस्क्रिप्टिव सभी एजुकेटर्स के सारे कोर्सेज, चाहे वो जनरल अवेयरनेस हो, maths हो, रीजनिंग हो, इंग्लिश हो, Abhinay sir, Pawan Rao sir, Rani ma'am, wifi study, Pratiyogita Mantra, सभी एजुकेटर्स के सभी कोर्सेज। ये एक नया बैच स्टार्ट हुआ है 10 तारीख से ही, आप इसे फॉलो कर सकते हो, जिसमें आपको maths खुद अभिनय सर पढ़ा रहे हैं, इंग्लिश आपको परनीत मैम पढ़ा रही हैं, जनरल अवेयरनेस आपको जितेंद्र सर पढ़ा रहे हैं। इनके साथ साथ सभी एजुकेटर्स के सारे कोर्सेज, पूरा जनरल अवेयरनेस, जनरल साइंस, हर एक चीज़ आप तैयार कर सकते हो। पूरे एक साल का प्लान लेना, जिससे डिस्क्रिप्टिव तक की आपकी टेंशन खत्म हो जाए। पूरे एक साल का प्लान अगर आप कोड लगाते हो PMYT, बस आपको PMYT लिखना है। जैसे ही आप इसे लिखोगे आपको इस रेट में पड़ जाएगा। एंड इसके अंदर मॉक टेस्ट, डाउट सेशन सब कुछ इंक्लूडेड है, कहीं नहीं भटकना इन सब चीज़ों के लिए। बस फाइनल पेमेंट के समय जब आप अपना प्लान चूज़ करोगे, PMYT आपको बिना स्पेस के लिखना है एंड आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। इस रेट में सब चीज़ें पड़ जाएंगी। किसी और कैटेगरी में भी अगर आप तैयारी कर रहे हो, चाहे वो यूपीएससी है, बैंकिंग है, रेलवे, सभी केसेस में आपको यही सेम डिस्काउंट कोड से maximum discount मिलेगा। बस बिना स्पेस के आपको लिखना है PMYT। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much. God bless you. All the very best for exam. Take care. Thank you so much.